लोकसभा में विपक्ष के वॉकआउट के बाद स्पीकर ओम बिरला ने विपक्षी नेताओं को अपने चेंबर में चाय पर बुलाया। ओम बिरला ने बैठक में कहा कि सदन के बाहर नहीं, भीतर रहना अधिक सार्थक है। संसद के दोनों सदनों से विपक्ष के बहिष्कार के बीच सरकार ने तीसरे कृषि विधेयक को राज्यसभा में पास करा लिया। मंगलवार को राज्यसभा ने अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज और आलू को आवश्यक वस्तुओं की सूची से हटाने के प्रावधान वाले विधेयक को मंजूरी दे दी। इसके साथ ही तीनों कृषि विधेयक संसद के दोनों सदनों से पास हो गए। कृषि बिल को लेकर किसानों का विरोध प्रदर्शन जारी है। पंजाब के कई शहरों में किसानों ने बिल को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर निशाना साधा। उधर सियासी पार्टियों के कार्यकर्ता भी सड़कों पर उतरे हैं। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में Congress का विरोध प्रदर्शन जारी है, तो पश्चिम बंगाल में टीएमसी ने मोर्चा खोल रखा है। इस बीच किसानों ने कल यानी 25 सितंबर को देश भर में आंदोलन का ऐलान किया है। एक हफ्ते के भीतर बिहार विधानसभा चुनाव कार्यक्रम के ऐलान की उम्मीद है। निर्वाचन आयोग के सूत्रों के मुताबिक चुनाव 3 चरणों में हो सकते हैं। कोविड संकट के दौरान आम चुनाव कराने का ये पहला मौका है। लिहाजा निर्वाचन आयोग ने बाकायदा कोविड प्रोटोकॉल के मुताबिक गाइडलाइन भी जारी की है। मध्य प्रदेश में उपचुनाव की घोषणा के पहले ही BJP तैयारियों में जुट गई है। पार्टी ने ग्वालियर में शहर के बीचों बीच अपना चुनावी वॉर रूम बनाया है। वॉर रूम में BJP के तमाम बड़े नेताओं की तस्वीरों को लगाया गया है, लेकिन भारत रत्न ग्वालियर के अटल बिहारी वाजपेयी और राजमाता विजय राजे सिंधिया की तस्वीर नहीं लगाई है। चुनावी हलफनामे को लेकर आयकर विभाग ने एनसीपी चीफ शरद पवार, उनकी बेटी सुप्रिया सुले, महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे और उनके बेटे आदित्य ठाकरे को नोटिस थमाया है। ये बात शरद पवार ने खुद ही एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई। नोटिस मिलने पर उन्होंने तंज किया और कहा कि केंद्र को कुछ लोगों से प्यार है। साथ ही पवार ने सरकार पर सियासी विरोधियों के खिलाफ प्रोपागेंडा रचने का आरोप लगाया। महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे में 18,000 से ज्यादा कोरोना मरीज सामने आए हैं, जबकि 392 मरीजों की मौत हो गई। महाराष्ट्र के पुणे में रोजाना नए मरीजों की बड़ी संख्या अभी भी आ रही है। 24 घंटे में यहां करीब 1350 मरीज दर्ज किए गए, जबकि 60 लोगों की मौत हो गई। दिल्ली में कोरोना का ग्राफ फिर से तेजी से चढ़ने लगा है। 24 घंटे में राजधानी में 3,800 से ज्यादा नए केस सामने आए हैं, जबकि 16 मरीजों की मौत हो गई। दिल्ली में कोरोना के कुल मामले 2.5 लाख से पार जा चुके हैं।
आने वाले दिनों में दिल्ली एनसीआर में कोरोना और बढ़ सकता है। एक्सपर्ट्स इसके लिए पराली को बड़ी वजह मान रहे हैं। पंजाब हरियाणा में खेती सीजन के चलते पराली जलाने की घटनाएं शुरू होने पर एनसीआर में आसमान में छाने वाला गहरा धुआं सांस की तकलीफें बढ़ा देगा, जिससे कोरोना मरीजों को और भी मुश्किल हो सकती है। दक्षिण भारत में भी कोरोना के कहर में कोई रियायत नहीं है। आंध्र प्रदेश में मंगलवार को 7,500 से ज्यादा मरीज दर्ज हुए, जबकि 51 लोगों की मौत हो गई। केरल में भी कोरोना का रफ्तार तेज है। यहां 24 घंटे में 4,000 से ज्यादा नए केस सामने आए, जबकि 19 लोगों की मौत हो गई। तमिलनाडु के त्रिपुर में कोविड अस्पताल में 2 मरीजों की मौत पर विवाद छिड़ गया है। आरोप लग रहे हैं कि दोनों मरीजों की मौत ऑक्सीजन सप्लाई बंद होने से हुई है। दोनों मरीज आईसीयू वार्ड में भर्ती थे। अचानक बिजली गुल होने से वार्ड में मशीनों और ऑक्सीजन सप्लाई ने काम करना बंद कर दिया, जिसके चलते मरीजों की मौत हो गई। उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत के ओएसडी गोपाल रावत की कोरोना संक्रमण के चलते मौत हो गई। गोपाल रावत की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पिछले 20 दिनों से वो वेंटिलेटर पर थे, लेकिन उनकी हालत नहीं सुधरी। मंगलवार रात उन्होंने आखिरी सांस ली। उत्तराखंड विधानसभा का मॉनसून सत्र आज होने जा रहा है। कोरोना के खतरे को देखते हुए सत्र सिर्फ एक दिन का होगा। अभी तक उत्तराखंड के उच्च शिक्षा मंत्री, विधानसभा अध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष, उपनेता प्रतिपक्ष समेत सत्ता पक्ष और विपक्ष के कई विधायक कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। खतरे को देखते हुए सत्र में सीमित संख्या में विधायक शामिल होंगे। वहीं कई विधायकों के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़ने के इंतजाम भी किए गए हैं।